नमस्कार दोस्तों, perfection ias के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं फिर से एक से लेकर 25 एमसीक्यू लेके आया हूं, जो कि BPSC 66 exam जो प्रीलिम्स का होने वाला है उसके लिए इम्पोर्टेंट है। आप इसमें से देख सकते हैं कि आपने कितना सही किया। ये जो सवाल है, जितने भी सवाल हैं एक से 25 तक, इसको बनाने का मुख्य कारण यही है कि आप अपने आप को देखें कि आपने एक से 25 तक में कितने सही किए। अगर मैं इसको कट ऑफ मार्क्स के लिए आपको बोलूं दोस्तों, अगर आपने 25 में से 20 क्वेश्चन सही कर दिए तो आपकी तैयारी अच्छी चल रही है। अगर आप 15 से 20 के बीच में हैं तो एवरेज में हैं। अगर 15 से नीचे हैं तो हमें और तैयारी करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों, ये जितने भी सवाल हैं, आपको मैं दो से तीन सेकंड का टाइम दूंगा। आपको आपके जितने भी स्कोर हों, ईमानदारी से आप कमेंट में लिख के बताएंगे कि आप कितने स्कोर कर पाए हैं। तो शुरू करते हैं दोस्तों। आज का जो पहला सवाल है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता पर प्रकाश डालता है? एक शिलालेख, बी पुरातत्व संबंधी खुदाई, सी मोहरों पर लिखावट, या डी धार्मिक ग्रंथ। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो है सिंधु घाटी सभ्यता के घाटी की सभ्यता पर प्रकाश डालता है। तो दोस्तों, इसका जो आंसर है वह है बी पुरातत्व संबंधी खुदाई। जी हाँ दोस्तों, ये इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता जानी जाती है ए अपने नगर नियोजन के लिए, मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के लिए, अपने कृषि संबंधी कार्य के लिए, या अपने उद्योगों के लिए। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन है, कौन कौन है जो सही है। इसमें से ई ऑप्शन भी हो सकता है दोस्तों, मैंने ई का जो है वो ऑप्शन में नहीं दिया, लेकिन आप देख सकते हैं कि इसमें कौन सा, या तो चारों हो सकते हैं, या दो हो सकता है, या एक हो सकता है। तो आप बताइए कौन सा होना चाहिए। इसका आंसर है दोस्तों ऑल ऑफ द अबव, यानी कि चारों के चारों जो आंसर हैं इसके सही है। सिंधु घाटी सभ्यता सिर्फ एक रीज़न के लिए नहीं जानी जाती है, अपने नगर नियोजन के लिए जो पक्की ईंटें की नालियाँ थी वहाँ पे आपने देखा होगा, जो नगर नियोजन जो सड़कें बनी हुई थीं, और ये कृषि संबंधी कार्य भी जानते थे। इसके बाद जैसे आर्य लोग आए तो वो कृषि से परिचित नहीं थे, लेकिन सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो परिचित थे और अपने उद्योगों के लिए भी जानी जाती है। इस तरीके से इसका जो आंसर होगा चारों के चारों हैं वो सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कह रहा है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
एक, जैन धर्म ईश्वर को नहीं मानता है। बौद्ध धर्म में वर्ण व्यवस्था को माना जाता है। तीन, जैन धर्म पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करता है। या चार, जैन धर्म में अहिंसा पर विशेष बल दिया गया है। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन कौन सा है, आपके सामने ऑप्शन है ए, बी, सी, डी, तो कौन कौन सा है जो सही हो सकता है। चलिए दोस्तों, इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एक, तीन और चार। जैन धर्म ईश्वर को नहीं मानता है, सही है। तीन, जैन धर्म पुनर्जन्म एवं कर्मवाद में विश्वास करता है। और चार, जैन धर्म में अहिंसा पर विशेष बल दिया गया है। दोस्तों, ये चींटी भी मारने से पहले सोचते हैं कि हमें चींटी मारनी चाहिए कि नहीं मारनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जो कि बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। बौद्ध धर्म, बौद्ध के धर्म चक्र परिवर्तन से क्या तात्पर्य है? ए, बुद्ध को निर्वाण की प्राप्ति, बी, बुद्ध का प्रथम उपदेश, सी, बुद्ध का जन्म दिवस, या डी, बुद्ध का ग्रहण कर, बुद्ध बौद्ध धर्म का ग्रहण करना। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा है जो बौद्ध के धर्म चक्र परिवर्तन से तात्पर्य है। इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको एक सजेशन दूंगा दोस्तों, आपके ग्रुप में जितने भी लोग तैयारी कर रहे होंगे, आप उनके साथ मिलके आप एक तरीके से चैलेंज वाला गेम खेल सकते हैं। आप उनको ये वीडियो शेयर कर सकते हैं कि तुम बताओ कि तुमने कितना सही किया। अगर आप वो कोई वीडियो देख रहे हैं, आप उनसे बोल सकते हैं कि वो आपको शेयर करें। तो एक तरीके से ये टू वे कम्युनिकेशन के हिसाब से आप अपने दोस्तों की भी मदद कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों। कह रहा है कि नंबर पाँच नंबर क्वेश्चन की स्तूप के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ए, इसमें गर्भगृह होता है, बी, इसके ऊपर छत रहता है, सी, इसके चारों ओर दिक, दिक, दिशाएं होती हैं, या इस डी, इसके साथ प्रदक्षिणा पथ होता है। तो इसमें बताना है कि कौन सा कथन जो है असत्य है। इसका जो आंसर होगा वो है ऑप्शन नंबर ए, इसमें गर्भगृह होता है। ये आंसर जो है इसका गलत है। बाकी जितने भी तीन हैं, इसके ऊपर छत रहता है, ऑफ कोर्स जो स्तूप होते हैं उसमें रहता है, इसके चारों ओर दिशाएं होती हैं, ये भी है, और इसके साथ प्रदक्षिणा पथ भी होता है चलने के लिए, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, नंबर छः कह रहा है कि वज्र व्रज छेदिका नामक ग्रंथ निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए महायान, बी योग, सी आयुर्वेद या डी विनय पिटक। तो आपको बताना है कि व्रज छेदिका नामक ग्रंथ निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है आंसर ए, महायान से संबंधित है। मुझे उम्मीद है आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं इस क्वेश्चंस में, आप बनाने की कोशिश कर रहे हैं। आप वीडियो को पॉज करके भी सुन सकते हैं और अपने आंसर लिख सकते हैं कॉपी पे, और आप कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपने कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए, ताकि मुझे भी हेल्प मिलेगा कि क्वेश्चंस के लेवल को मैं और बढ़ाऊं आगे चल के, जो आपने क्वेश्चंस टच नहीं किए होंगे। और दोस्तों हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब करना ना भूलें। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है महावीर स्वामी को जिन इसलिए कहा जाता था क्योंकि वे क्षत्रिय थे, वे राजकुमार थे, बी या सी उन्होंने अज्ञान को जीतकर कैवल्य ज्ञान प्राप्त किया था, या डी वे तपस्वी थे। तो इसमें से कौन सा वह कारण है कि महावीर स्वामी को जिन कहा जाता था? इसका आंसर जो होगा दोस्तों वो है आंसर सी, उन्होंने अज्ञान को जीतकर कैवल्य ज्ञान प्राप्त किया था। जी हाँ दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है सोलह महाजनपदों के उदय के कारण के नहीं है। ऑप्शन नंबर ए कृषि प्रसार, बी लोहे का उपयोग, सी विदेशियों के द्वारा विजित होने का भय, या डी व्यापार तथा नगरीकरण विकास। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा कारण जो है, जो महाजनपदों जितने भी सोलह जो सोलह महाजनपद थे जहाँ तक मुझे याद है, उनके उदय के कारण क्या क्या थे, और उसमें से कह रहा है कि ये क्या कारण नहीं है। तो चारों में से एक जो हो सकता है वो कारण नहीं हो सकता है, बाकी सारे कारण हो सकते हैं। तो वीडियो को पॉज कीजिए और बताइए कौन सा कारण नहीं है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही है आंसर, कि विदेशियों के द्वारा विजित होने का भय, ये बिल्कुल भी नहीं दोस्तों, ये ऐसा था ही नहीं। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, सुश्रुत ने किस क्षेत्र में योगदान किया था? ए रोग विज्ञान, बी शल्य विज्ञान, सी तांत्रिक विद्या या डी होम्योपैथिक में। तो आपको बताना है कि सुश्रुत जो थे वो किस क्षेत्र में उन्होंने योगदान दिया था।
तो दोस्तों इसका आंसर जो है वो आंसर है बी, शल्य विज्ञान में सुश्रुत ने योगदान दिया था। क्वेश्चन नंबर 10 की तरफ चलते हैं दोस्तों। निम्नलिखित में से किसने कहा कि चंद्रगुप्त ने 6 लाख की सेना लेख संपूर्ण लेकर संपूर्ण भारत को रौंद डाला? कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने कहा कि चंद्रगुप्त ने 6 लाख की सेना लेकर संपूर्ण भारत को रौंद डाला था? Kautilya, option number A, B Plutarch, या सी कर्टियस, या डी स्टेब्रो। तो किसने कहा था आपको ये बताना है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number B Plutarch. Next question की तरफ चलते हैं। कह रहा है कि कलिंग युद्ध के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? ए, युद्ध के समय कलिंग पर नंदराज का राज्य था। बी, अशोक ने कलिंग पर आक्रमण व्यापारिक दृष्टि से महत्वपूर्ण होने के कारण किया। या सी, कौटिल्य के अनुसार कलिंग हाथियों के लिए प्रसिद्ध था इसलिए आक्रमण किया गया। या डी, अशोक ने अपने राज्य अभिषेक के 10वें वर्ष कलिंग पर आक्रमण किया। तो इसमें आपको बताना है कौन सा कथन है जो असत्य है। अब वीडियो को पॉज कीजिए, सारे आंसर्स ध्यान से देखिए, इसके ऊपर मंथन कीजिए, तब आंसर दीजिए कि आपके हिसाब से कौन सा है जो सही नहीं लग रहा आपको। ये बहुत ज़रूरी है कि आप एग्ज़ाम में क्वेश्चंस को कम से कम 2-3 बार पढ़ें और देखें कि क्या कह रहा है और आंसर्स भी पढ़ें, ऑप्शंस जो दे रखे हैं आपको, फिर एक दूसरे ऑप्शन से कंपेयर करने में आपको हेल्प मिलेगी और आप जो गलत है उसको पहचानने में अपनी भूमिका अच्छी निभा पाएंगे। तो दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो है option number B. Option number B, Ashoka ने कलिंग पर आक्रमण व्यापारिक दृष्टि से महत्वपूर्ण होने के कारण किया। ऐसा नहीं था दोस्तों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नासिक अभिलेख में प्राप्त होने वाला निर्वर्तन शब्द निर्दिष्ट, निर्दिष्ट करता है। ऑप्शन नंबर ए एक सिक्का, बी भूमि माप, सी गांव का मुखिया, या डी प्रशासकीय पद। आपको ये बताना है कि नासिक अभिलेख जो प्राप्त हुआ है उसमें निर्वर्तन शब्द निर्दिष्ट करता है किसको। इसका सही जवाब है दोस्तों भूमि माप।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मिलिंद पन्हों से किसकी जानकारी मिलती है? भारत चीन संपर्क, option number A. B Bharat Rome संपर्क, ऑप्शन नंबर सी भारत अरब संपर्क, या option number D Bharat Greek संपर्क। तो आपको बताना है कि मिलिंद पन्हों से किसकी जानकारी मिलती है। इसका सही जवाब है दोस्तों option number D Bharat Greek संपर्क। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। गुप्त काल में शासकों की भाषा निम्नलिखित में से कौन थी? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है जो पूछा भी जा चुका है बहुत सारे एग्जाम्स में पहले भी कि गुप्त काल में शासक जो थे उनकी भाषा क्या थी? Magadhi A, Pali B, C Sanskrit या डी प्राकृत। तो आपको बताना है कि गुप्त काल में, देखिए मौर्य काल गुप्त काल में नहीं, मौर्य काल में नहीं, गुप्त काल में। तो इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन नंबर सी, संस्कृत थी गुप्त काल में शासकों की भाषा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों। कह रहा है पंद्रह नंबर क्वेश्चन, सर्वप्रथम अवतारवाद के अंतर्गत अवतारों की पूजा किस काल में प्रारंभ हुई? ए वैदिक युग में, बी उत्तर वैदिक युग में, सी मौर्य युग में या डी गुप्त काल में। तो आपको बताना है कि कौन सा सर्वप्रथम अवतारवाद के अंतर्गत अवतारों की पूजा किस काल में प्रारंभ हुई। तो इसका सही जवाब है दोस्तों option number D, option number D इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों। गुप्त का गुप्त शासन में प्रथम कुलिक नामक पदाधिकारी का क्या तात्पर्य था? ऑप्शन नंबर ए व्यापारियों का प्रधान, बी मुख्य शिल्पी, सी बेकार करने वाला या डी व्यापारियों का रक्षक दल। आपको बताना है कि गुप्त शासन में प्रथम कुलिक नामक पदाधिकारी का क्या तात्पर्य था, या मतलब क्या काम था उसका जो उसका मेन काम करता था वो। तो इसका सही जवाब है दोस्तों मुख्य शिल्पी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में आमिल कौन हुआ करते थे? ऐसे मेडिवल हिस्ट्री से क्वेश्चंस आ जाते हैं कि कौन से पद का नाम का क्या काम था। ऐसे क्वेश्चंस बहुत सारे एग्जाम्स में आ चुके हैं, खास करके bpsc में भी। तो आप देख सकते हैं कि सत्रह का क्वेश्चन कह रहा है कि अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में आमिल कौन हुआ करते थे?
इसका सही जवाब होने से पहले आपको ऑप्शन पढ़ देता हूं मैं कि मुल्तान के व्यापारी, या बी भू राजस्व संग्रह करने वाले सरकारी कर्मचारी, या ग्रामीण स्तर पर स्थानीय भूस्वामी, या डी बंजारे जो गांव से खाद्यान्न साथ ले जाते थे। तो आमिल जो है कौन थे? इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, भू राजस्व संग्रह करने वाले सरकारी कर्मचारी को आमिल कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा भवन फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है? फतेहपुर सीकरी का नाम आपने सुना होगा। तो ऑप्शन नंबर है कि ए किला ए कोहना मस्जिद, बी बुलंद दरवाज़ा, सी अनूप तालाब, या डी पंचमहल। तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो है फतेहपुर सीकरी में नहीं है, यानी कि कौन सा मतलब है कि तीन सही होगा एक गलत होगा। तो आप याद रख सकते हैं कि अगर एक नहीं है से ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये भी है कि कौन कौन है। तो इसमें आपको दो क्वेश्चन मिल सकते हैं आपको दोस्तों। उसका जो सही जवाब है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर ए किला ए कुहना मस्जिद, ये वहाँ पे नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों, कह रहा है कृष्ण के जीवन पर आधारित कविताओं की पुस्तक प्रेम वाटिया वाटिका की रचना किसके द्वारा की गई थी? Option number A Kabir, B Bihari, C Raskhan या डी सूरदास। तो जल्दी से बताइए कमेंट में किसने प्रेम वाटिका की रचना की थी। तो दोस्तों इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, रसखान ने प्रेम वाटिका की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों, अल बरूनी ने अपनी किताबों अल हिंद में भारतीयों की विशेष प्रशंसा की है और वो किस कारण से की है ये आपको ढूंढना है इसके अंदर। Option number A, B, C या डी। ये लॉन्ग आंसर है तो मैं पढ़ूंगा नहीं, आपको खुद पढ़ के वीडियो पॉज करके देखना है क्या कारण हो सकता है। तो इसका जो सही जवाब जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, पवित्र स्थानों पर तालाबों तथा जल संग्रहण कार्यों के निर्माण में उच्च कोटि की प्रवणता के लिए अल बरूनी ने अपनी किताबों हिंद में भारतीयों के विशेष प्रशंसा की है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों, भारत पर महमूद गजनवी के आक्रमण के समय निम्नलिखित में से कौन सा समूह राज्यों के शासकों को सूचित करता है? Option number A Chamundraj Mahipal Mihir Bhoj, B Jaipal Fateh Daud Mahipal, या सी राजा भोज मूलराज शंकर वर्मन, या डी राजपाल महिपाल पृथ्वीराज। तो आपको बताना है कौन सा समूह राज्यों के शासकों को सूचित करता है जब महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था।
इसका सही जवाब है दोस्तों option number B Jaipal, Fateha Daud और महिपाल। दोस्तों एक आपको सवाल पूछता हूं आपसे कि सबसे पहले भारत पर मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? कमेंट में लिख के बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों, विजयनगर काल में दक्षिण भारत के किस नृत्य परंपरा की पहली बार विकास हुआ था? Option number A Mohiniyattam, B Yakshagana, Krishna Attam या व्योम लाट। आपको बताना है कौन सा, कौन से नृत्य का विकास सबसे पहले बार विजयनगर काल में हुआ था, जो कि दक्षिण भारत के लिए जाना जाता है। तो इसका सही जवाब है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर बी यक्षगान के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों, किस मुगल बादशाह को सैयद बंधुओं द्वारा मुगल सिंहासन पर बैठाया गया था? कौन सा ऐसा मुगल बादशाह था जो सैयद बंधु थे? ये बहुत फेमस थे सैयद बंधु दोस्तों, जो कम से कम तीन चार शासकों को इन्होंने गद्दी पर बैठाया, उतारा। तो आपको बताना है कौन सा ऐसा शासक था इनमें से जिसको उन्होंने गद्दी पे बैठाया था। इसका जो सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, फर्रुख सियर को इन्होंने सिंहासन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में खान बहादुर ने कहाँ के विद्रोह का नेतृत्व किया था? A Bareilly, B Kanpur, C Allahabad या डी फैज़ाबाद। तो आपको बताना है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में खान बहादुर ने कहाँ के विद्रोह का नेतृत्व किया था। चौबीस का आंसर क्या होगा ये बताना है आपको। उसका जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए बरेली से। आपको पता होगा किसने कहाँ कहाँ से कौन कौन कहाँ कहाँ से शामिल हुआ था। आ, जो कुंवर सिंह थे वो बिहार में कहाँ से शामिल हुए थे, आप ये बताइए कमेंट में। नाना साहब कहाँ से थे, रानी लक्ष्मीबाई कहाँ से थी, लखनऊ से कौन शामिल हुआ था, ये आपको बताना है। आज के सवाल में एक सवाल मैं आपसे पूछता हूँ जो आपको ख़ुद से आंसर देना है। आप सवाल ध्यान से सुनिएगा दोस्तों कि भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसके कार्यकाल में पारित हुआ? ऑप्शन नंबर ए है Lord Mayo, B Lord Curzon या सी लॉर्ड रिपन या डी लॉर्ड लिटन। तो सवाल मैं रिपीट करता हूँ, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम किसके कार्यकाल में पारित हुआ?
तो आपको ढूंढना है इसका आंसर, आपको कमेंट में लिख के बताना है जब मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा। जो विजेता होगा, सबसे पहले जो कमेंट करेगा उसका नाम मैं अपने अगले वीडियो में लूँगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो हमारा चैनल Perfection IAS इसे सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अपने अपने आंसर्स कमेंट में लिखना ना भूलें। मैं वीक में कम से कम कोशिश करूँगा कि कम से कम दो से तीन प्रैक्टिस सेट आपके लिए लाऊं, ताकि आप हर बार अपने आंसर्स इम्प्रूव करने की कोशिश करें, अपने स्कोर को इम्प्रूव करने की कोशिश करें। तो दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। Perfection IAS के यूट्यूब चैनल में आपका सभी का स्वागत है और बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।